स्टूडेंट्स, हमने अगले लेक्चर में देखा था यूजिंग फॉर्मूला, फॉर्मूला का यूज़ हम कैसे कर सकते हैं। अब आप दे, आगे देखेंगे pointing. An easier method of adding a cell reference to a formula is to click on the cell, uh, instead to typing, uh, the cell address. यहाँ पे जो मेथड है वो इजी मेथड है। आगे हमने देखा था आपको सारी फॉर्मूला है वो आपको लिखनी पड़ती थी, अब आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो, वो इससे इजी मेथड है। तो आपको क्या करना है कि जो आपका सेल एड्रेस है उस पर आपको सिर्फ क्लिक करना है। आपको जहाँ पे चाहिए वहाँ पे आपको पहले आपको यहाँ पे देखिए एग्जांपल में फिगर 2.5 में देखिए तो जो टोटल है उसमें आपको फॉर्मूला चाहिए, यानी कि आपको आंसर चाहिए, टोटल चाहिए, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इक्वल टू की साइन करनी पड़ेगी। उसके बाद आपने जो भी सेल एड्रेस है वो आप, आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा, आपको सिर्फ क्लिक करेंगे तो वो सेल एड्रेस अपने आप वहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, देखिए, An easier method of adding a cell reference to a formula is to click to the uh, click on the cell instead to, of typing the cell address. This method is called pointing. उसे कौन सी मेथड कहते हैं, तो पॉइंटिंग मेथड कहते हैं। तो देखिए उसका एग्जाम्पल कैसे है। After typing equal to do not type B two. ठीक है, आपको सबसे पहले इक्वल टू की साइन है वो आपको आ, आ, लिखनी पड़ेगी, टाइप करनी पड़ेगी। उसके बाद आपको बी टू है, यानी कि हमें जो फर्स्ट वैल्यू है बी टू, उसको आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। Click on the cell B two instead. जब आप बी टू पे क्लिक करेंगे तो उसका सेल एड्रेस अपने आप वहाँ पे आ जाएगा, टाइप हो जाएगा। अब मूविंग डैश बॉर्डर, यहाँ पे देखिए आपको जो डैश डैश वाली बॉर्डर है वो आपको, आपको दिखाएगी जहाँ पे आपने क्लिक किया है वहाँ। कोल्ड एम मार्क्यू, उसे कहते हैं मार्क्यू कहते हैं, will appear around B two. जो बी टू की आ, सेल है उसके अराउंड, उसके जो सेल है वो सेल के अराउंड वहाँ पे जो डैश बॉर्डर है वो आपको दिखाई देगी।
The status bar will display the status of point. यहाँ पे देखिए स्टेटस बार में क्या है तो जो आपका पॉइंट है वो दिखाई देगा। <coughs> नाउ टाइप आपको जो ऑपरेटर है वो आपको टाइप करना पड़ेगा, या फिर साइन कहते हैं उसे, या फिर ऑपरेटर कहते हैं। प्लस, प्लस की साइन है वो आपको टाइप करनी पड़ेगी। And then click on cell C two. उसके बाद आपको सी टू सेल है उस पर क्लिक करना पड़ेगा। देन टाइप फिर से plus sign and click on cell D two. उसके बाद आपको डी टू सेल में क्लिक करना पड़ेगा। आपने, आपको जितने भी सेल है आपकी डॉक्यूमेंट में उतने सेल आपको क्लिक, सिलेक्ट करने पड़ेंगे। Cell E two will now have the same formula as in figure two point three. यहाँ पे जो फॉर्मूला बार में जो फॉर्मूला दिखाई दे रहा है वो ही फॉर्मूला आपको जो आप वहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है सेल में वो आपको दिखेगा। उसके बाद आपको क्या करना है तो press enter to see the value. आपको वैल्यू देखने के लिए आपको एंटर करना पड़ेगा। जब आप एंटर करेंगे तो जो आपका टोटल है वो आपको दिखाई देगा। अब देखिए relative, absolute and mixed reference. <clears throat> When you use a cell or range reference in a formula, you can use three type of reference: relative, absolute and mixed. Let us study this, uh, in detail. जब आप सेल रेंज लिखते हो सेल का फॉर्मूला में, तो वो क्या है सेल रेफरेंस, तो वो तीन प्रकार के हैं, उसका तीन टाइप है, relative, absolute and mixed reference. तो देखिए यहाँ पे first of all is relative references. The row and the column reference can change when you copy a formula to another cell. Row और कॉलम का जो वैल्यू है, column, row and column reference can change when you copy the formula to another cell. जब आप रो और कॉलम का रेफरेंस है वो आप चेंज कब होगा, जब आप कॉपी करेंगे फॉर्मूला की तब, एक सेल से दूसरे सेल में। By default Excel 2013 create relative cells reference in a formula. Formula में एक्सेल की जो रेफरेंस सेल रेफरेंस है वो रिलेटिवली क्रिएटेड है, ऐसी फैसिलिटी एक्सेल देता है। For example A one, B five, D four etcetera. Let us study an example to understand this.
एग्जाम्पल देखते हैं। Consider the worksheet show in figure 2.6। यहाँ पे जो वर्कशीट है वो देखिए, यहाँ पे दो कॉलम है, number and cube of a number. यहाँ पे जो नंबर दिए गए हैं वन टू सिक्स। अब आपको उसको क्यूब चाहिए वो नंबर का, तो आपको क्या करना पड़ेगा, to find the cube of a number, आपको क्यूब ढूंढना है। मैथ्स में आता है ना स्क्वायर और क्यूब, स्क्वायर एंड क्यूब आता है ना, तो आपको यहाँ पे क्यूब की वैल्यू ढूंढनी है वन टू सिक्स की। आपको क्या करना पड़ेगा, select cell B two and enter the formula. यहाँ पे आपको बी टू सेल है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा और आपको फॉर्मूला लिखनी पड़ेगी equal to A two multiply A two multiply A two. Cube की फॉर्मूला क्या है, A two multiply A two multiply A two. जो नंबर है उसको तीन बार मल्टीप्लाई करना है तो वो नंबर का क्यूब आपको मिल जाएगा। Then press enter, the calculated value, calculate value will appear. आप ये फॉर्मूला लिखेंगे तो उसके बाद आप एंटर प्रेस करेंगे तो जो आपकी कैलकुलेट जो, जो आपका वैल्यू है वो आपको दिखाई देगा। Second, now select cell B two again and using the fill handle. यहाँ पे जो बी टू है सेल वो आपको फिर से सिलेक्ट करना पड़ेगा, uh, क्योंकि आपने एंटर दबाया है तो वो कर्स वो कर्सर है वो नीचे आ जाएगा, इसलिए आपको फिर से बी टू है वो अगेन सिलेक्ट करना पड़ेगा cell and using that fill handle. उसका जो फिल हैंडल है वो आपको कर, उसका यूज़ करना है। Drag to cell B seven, release the mouse button, the calculated value will appear in the cells. आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे two point, sorry, two point seven figure में ड्रैग द फिल हैंडल, यहाँ पे जो आपका जो सेल है उसके नीचे आपने जो भी सिलेक्ट किया है उस वो सिलेक्टेड एरिया में यहाँ पे साइड में कॉर्नर में आपको स्क्वायर दिखेगा, वो स्क्वायर को आपको खींचना है, जहाँ तक आपको वैल्यू चाहिए वहाँ तक आपको खींचना है नीचे नीचे की तरफ से। तो यहाँ पे क्या करना है, फिगर 2.7 में नीचे की ओर खींच रहा है, दिख, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे एक एरो, एरो दिख रहा है प्लस, प्लस के जैसा।
जब आप ड्रैग करेंगे और आपको जहाँ तक ले जाना है वहाँ तक वहाँ तक ले जाएँगे तो और उसके बाद आपको माउस बटन रिलीज़ करना है। तो आप रिलीज़ करेंगे तो जो वैल्यू है वो आपको ऑटोमेटिकली आपको दिखाई देगी। यहाँ पे देखिए हमने फॉर्मूला तो एक ही लिखी, उसके बाद हमने जो किया वो हमने ड्रैग किया, ड्रैग एंड ड्रॉप किया है, ठीक है। तो उसके वैल्यू ऑटोमेटिकली हमें डिस्प्ले हो जाएगी। यहाँ पे देखिए 2.8 में आ, जो 2 का क्यूब है वो 8 होगा, 3 का क्यूब 27, 4 का क्यूब 64, 5 का क्यूब 125 एंड 6 का cube 216। Next three third point, select cell B three and B four and note their formula in the formula bar. आप उसकी फॉर्मूला बार में से जो भी आप सेल का सेल एड्रेस देखना चाहते हैं, उसका फॉर्मूला देखना चाहते हैं, तो वो फॉर्मूला आप वो ही सेल पे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए आपने B three and B four पे सिलेक्ट करेंगे तो आपकी जो फॉर्मूला है वो दिख फॉर्मूला बार में दिखेगी। यहाँ पे फॉर्मूला बार कौन सा है, तो देखिए यहाँ पे जो है वो फॉर्मूला बार है, उसे फॉर्मूला बार कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए तो फॉर्मूला बार में आप जो भी हो जाएगा, हमने पहले क्या लिखा था बी टू में फॉर्मूला, तो equal to A two multiply A two multiply A two, और इसी की तरह जो सारी सेल है उसका एड्रेस भी सेम ही आएगा, ठीक है। तो formula bar in cells B two to B seven is the cube of number in the cell of the left, cell on the left. The reference changes if, if the formula is copied to other, another cell. This is because the formula uses relative referencing. यहाँ पे जो आपने एक का फॉर्मूला किया उसके बाद आपने सारा कॉपी किया है, तो वो किस तरह से होता है, तो फॉर्मूला में वो रिलेटिव रेफरेंसिंग है वो यूज़ होता है, इसलिए This referencing is useful when you summarize the raw data and want to copy the formula for each row. आपको जब डेटा कॉपी करना होता है तो आप इस तरह से कर सकते हैं। Next, absolute referencing. In absolute referencing, the row and the column reference do not change when you copy the formula. जब आप कॉपी करेंगे फॉर्मूला की तो वो चेंज हो, नहीं होगी। This is because the reference is to fixed cell address. उसका सेल एड्रेस है वो फिक्स्ड है इसलिए। In this case the formula uses two dollar signs before, uh, column letter and before row number.
यहाँ पे देखिए, in this case the formula uses two dollar signs before column letter and before row row number. Column letter और रो नंबर में आप ये दोनों के बीच डॉलर साइन का यूज होता है। For example dollar sign A dollar sign one और सेकंड है dollar sign D dollar sign five, dollar sign B dollar sign seven etcetera. Given below in example to explain absolute referencing. यहाँ पे देखिए एब्सोल्यूट रेफरेंसिंग कैसे होता है। First, in the given worksheet the formula entered in cell B three is equal to, यहाँ पे देखिए वर्कशीट है उसमें आपको एरिया ऑफ सर्कल ढूंढना है, रेडियस है और उसका आपको एरिया ऑफ सर्कल ढूंढना है। तो आप कैसे करेंगे, तो यहाँ पे फॉर्मूला एंटर कीजिए। फॉर्मूला कैसे एंटर होती है, first of all equal to sign से, ठीक है। तो आपको इक्वल टू साइन करनी है, उसके बाद जो डॉलर साइन है उसका यूज करना है। तो C dollar sign C dollar sign one, यहाँ पे आपको सी वन में आपको चाहिए तो आपको यहाँ का सेल एड्रेस लिखना पड़ेगा, डॉलर साइन सी और dollar sign one, multiply A three multiply A three. Area of circle का जो फॉर्मूला है वो कौन सा है, ए, वो आपको लिखना है, ठीक है। तो second, select cell B three and using the fill handle drag up to B seven. आपको सेल बी थ्री है वो सिलेक्ट करना पड़ेगा और जो हमने fill handle, using the fill handle हमने ड्रैग अप ड्रैग किया था रिलेटिव रेफरेंसिंग में, उसी तरह यहाँ पे भी आपको ड्रैग करना पड़ेगा। When you copy the formula in the cell B four it becomes dollar sign C dollar sign one multiply A four multiply A four. यहाँ पे आप सेल एड्रेस दिखेंगे तो वो सेल एड्रेस वही हो जाएगा। आपको ड्रैग करना है तो जो सारी वैल्यू है वो आपको दिखाई देगी, ठीक है। रिलेटिव वैल्यू की तरह एब्सोल्यूट वैल्यू में भी हम कॉपी कर सकते हैं डेटा की। A part of uh, the formula is relative A A4 multiply A4 while the other part is absolute dollar sign C dollar sign 1.
जो रिलेटिव है वो कौन सा है, A four multiply A four, ठीक है, जो रिलेटिवली है वो रेफरेंस है वो। और जो एब्सोल्यूट वैल्यू है वो कौन सी है, dollar sign C dollar sign one. Wherever you copy the formula only the relative part will change. आप जो डेटा को कॉपी करेंगे उसमें, अ, चेंजेस कहाँ पे होगा, तो रिलेटिव वैल्यू में, A four multiply A four, A, A five multiply A five, इस तरह से। While the absolute part remain the same, जो एब्सोल्यूट पार्ट है वो सेम रहेगा। Now can you guess the formula that would appear in the cell B five? Yes, it would be dollar sign C dollar sign one, uh, multiply A five multiply A five, ठीक है। अब देखेंगे mixed referencing. In mixed referencing, if the row reference is relative and the column reference will be absolute, uh, in vice versa. यहाँ पे मिक्स्ड, uh, रेफरेंसिंग में क्या होगा, तो जो रो होगी, रो रेफरेंस होगा वो कौन सा होगा, तो रिलेटिव, एंड जो कॉलम का रेफरेंस होगा वो कौन सा होगा, एब्सोल्यूट, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल देखिए, डॉलर साइन ए वन और A dollar sign one. You will understand this with the example of given below. यहाँ पे देखिए, first consider the worksheet in figure 2.11 shows the table of 1 to 10। यहाँ पे हमें टेबल है वो शो दिखाना है कि 1 टू 10 तक का जो टेबल है वो हमें दिखाना है, ठीक है। 1 वन ज़ा वन, वन टू ज़ा टू, इस तरह। Select cell B three, the formula in it, in it is equal to, यहाँ पे बी थ्री है वो सेल आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, बी थ्री, ठीक है। उसकी फॉर्मूला क्या होगी, तो B dollar sign two multiply dollar sign A three. जो कॉलम है वो एब्सोल्यूट वैल्यू है और रो है वो रिलेटिव रेफरेंस है, इसलिए। Now copy the formula to cell range B three up to K twelve to get the all the tables. यहाँ पे देखिए बी थ्री से लेकर के ट्वेल्व तक आपको, आपने जो भी डेटा चाहिए वो आपने कॉपी किया तो आप पूरा डेटा है वो आपको मिल जाएगा। मिक्स्ड रेफरेंस में, मिक्स्ड रेफरेंस में भी आप कॉपी कर सकते हैं, ठीक है।
In the given formula both the cell reference are mixed. यहाँ पे जो फॉर्मूला लिखा है उसमें बोथ यानी कि दोनों ही रेफरेंस है उसका मिक्स्ड मिक्सड अप है, relative reference and absolute reference. The reference to cell B2 uses an absolute reference for the row dollar sign 2 and the reference, uh, to cell A3 used an absolute reference for the column dollar sign A. जो डॉलर साइन कॉलम के लिए कौन सा यूज हुआ था, डॉलर साइन ए, और रो के लिए dollar sign 2। There is a way to view the formula copied to the cell range B3 to BK12. यहाँ पे जो फॉर्मूला दिखाई दे रही है फिगर 2.12 में, वो आपको फॉर्मूला देखनी है तो आप कैसे देख सकते हैं, तो देखिए click the formulas tab, formula tab में जाके आपको फॉर्मूला ऑडिटिंग ग्रुप में जाके click the show formula button पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। फॉर्मूला में जाके जो फॉर्मूला ऑडिटिंग का ग्रुप होता है उसमें शो फॉर्मूला बटन होता है, उसमें जाके आपको क्लिक करना पड़ेगा। जब आप क्लिक करेंगे तो जो सारी फॉर्मूला है वो आपको दिखाई देगी। The formula used in each of the cell of the range will be show in the cells. यहाँ पे हमने डेटा को कॉपी किया है। अगर हमने स्पेसिफिक सेल का हमें फॉर्मूला चाहिए तो हम फॉर्मूला बार में से शो फॉर्मूला बटन पर क्लिक करके वो हम देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए सारे सेल की जो फॉर्मूला है वो आपको ये दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है।